हाँ तो भाई लोगों, आप लोगों का एक कमेंट मुझे अभी काफी ज्यादा देखने मिल रहा है कि भाई ट्रिगर ने अभी एक नया रिसेंटली में टी डब्ल्यू एस लॉन्च किया है जिसका नाम है trigger X three, trigger Kraken X three. भाई इसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, लेकिन फिर आपके सवाल और आ रहे थे कि भाई इसके साथ में एन वन जो आया था ट्रिगर का एन वन, उसके साथ में कंपेरिजन वीडियो करो और हमको बताओ कि भाई वो कैसा है या फिर ये कैसा है, मतलब दोनों में से बेस्ट कौन सा है। देखो भाई ट्रिगर एन वन का वीडियो मैंने अपलोड कर रखा है, आप जाके चैनल पर देख सकते हो। वो प्रोडक्ट भले ही अभी मेरे पास में नहीं है, लेकिन मैंने उसको भाई यूज किया था, आ, मैंने उसको यूज करके कंप्लीटली उसका वीडियो भी अपलोड किया था। अच्छे से उसकी जो क्वालिटी है, जो चीजें हैं, वो सब कुछ मुझे अच्छे से पता है कि भाई इसमें एक्चुअल क्या चीजें मिलेगी। तो मैं आपको बताऊंगा कि भाई इसमें और जो एन वन आया था उसमें क्या क्या चीजें हैं अच्छी मिल रही है, क्या बुरी मिल रही है, और वीडियो के एंड तक आपको ये मैं क्लियर कर दूंगा कि भाई दोनों में से आपको कौन सा लेना चाहिए, कौन सा आपके लिए बेस्ट रहेगा। देखो भाई जो ट्रिगर एन वन था, मुझे आपको आपको अच्छे से पता होगा, जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं तो मैं आपको बोलता हूं भाई अगर मेरे से अगर आपको प्रोडक्ट बाय करना है तो आप मुझे डीएम करो इंस्टाग्राम पर। तो भाई मुझे किसी बंदे से मैसेज आया था कि भाई मुझे प्रोडक्ट चाहिए, तो मैंने उसको वो प्रोडक्ट सेल कर दिया। बाकी प्रोडक्ट को मैंने पांच से सात दिन तक यूज किया था। अब मैं आपको बताऊंगा कि भाई उसमें क्या क्या चीजें देखने मिलती है। सबसे पहले मैं डिजाइन की बात करूंगा। देखो भाई दोनों के डिजाइन में कोई ज्यादा बड़ा चेंज नहीं है, कोई भी ज्यादा बड़ा चेंज आपको दोनों के डिजाइन में नहीं मिलेगा। ये जो है वो आपको एक ट्रांसपेरेंट लुक में देखने मिलता है, डिजाइन सेम ऐसी है, लेकिन थोड़ा बहुत आपको यहाँ पर लाइटिंग वगैरह में चेंजेस देखने मिलेगा। वो है वो बिल्कुल एक नॉर्मल डिजाइन के साथ में आता है, और ये जो है ये आपको अंदर से ट्रांसपेरेंट डिजाइन के साथ में देखने मिलता है, और इसमें आरजीबी लाइट्स भी आपको भर भर के देखने मिलती है। अब डिजाइन आपके ऊपर डिपेंड करता है कि भाई आपको आपको जो आरजीबी लाइट्स वगैरह आती है वो पसंद है या फिर एक नॉर्मल नॉर्मल डिजाइन पसंद है। अगर आपको आरजीबी चाहिए तो फिर ट्रिगर एक्स थ्री आप ले सकते हो, या फिर आपको बिल्कुल एक नॉर्मल सा डिजाइन चाहिए तो फिर एन वन की तरफ आप जा सकते हो, उसमें ज्यादा आपको लाइट देखने नहीं मिलती। बाकी दोनों की जो क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी भाई काफी जबरदस्त है, कोई भी इश्यू आपको फेस नहीं करना पड़ेगा, एक बढ़िया क्वालिटी आपको देखने के लिए मिलेगी। बाकी बात आती है सेकंड साउंड सेक्शन की, तो भाई देखो इसमें आपको मिलता है टेन एम एम के ड्राइवर्स और एन वन में आपको मिलता है थर्टीन एम एम के ड्राइवर्स। कोई ज्यादा बड़ा चेंज नहीं है, फिटिंग वगैरह आपको अच्छी खासी मिल जाएगी। ईयर टिप्स अगर आप यूज करना चाहो तो वो आप कर पाओगे अपने फिटिंग के अकॉर्डिंग, वो जो आपको पसंद आ रहा है वो आप लगा सकते हैं। दोनों की जो साउंड क्वालिटी है भाई काफी बढ़िया लगी मुझे, कहीं पर भी ऐसा लगा नहीं कि भाई डिस्टॉर्शन वगैरह फील होता है या फिर कुछ ऐसा। एक बढ़िया आपको बेस, एक अच्छी क्वालिटी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। साउंड के लिए भाई बेझिझक आप दोनों में से कोई से भी एक को चूज कर सकते हो, एक अच्छा साउंड आपको दोनों में ही देखने के लिए मिलता है। दोनों में आपको क्वाड माइक ईएनसी का सपोर्ट मिलता है, दोनों की कॉलिंग भी काफी अच्छी है। मैंने जब वीडियो अपलोड की थी मैंने दोनों में माइक टेस्ट दे रखा है, आपको अच्छे से आइडिया हो जाएगा कि किसका माइक हमको बेस्ट देखने मिल रहा है। बाकी दोनों की जो क्वालिटी है माइक पर भाई काफी बढ़िया देखने मिल जाती है। सेकंड बात आती है गेमिंग की, तो सेम आपको फोर्टी एम एस की लेटेंसी मिलती है दोनों ही प्रोडक्ट में। फोर्टी एम एस है तो आप गेमिंग वगैरह अच्छी खासी कर पाओगे। और मैंने भाई गेमिंग करी थी, मुझे एक अच्छा गेमिंग देखने के लिए मिला, मुझे कहीं पर भी कोई लेग, कोई डिस्टॉर्शन वगैरह देखने के लिए नहीं मिला, एक अच्छा गेमिंग आप कर पाओगे। Then बात आती है कनेक्टिविटी की, तो दोनों में लेटेस्ट आपको ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री का सपोर्ट मिल जाता है, दस से पंद्रह मीटर के वायरलेस रेंज मिल जाती है, touch control buds, Google Assistant, Siri सब कुछ आप एक्सेस कर पाओगे और दोनों में ही आपको IPX4 का प्रोटेक्शन देखने मिल जाता है। जिम वगैरह के लिए, रनिंग वगैरह के लिए आप दोनों को यूज कर पाओगे। थोड़ा बहुत चेंजेस है कि भाई इसमें आपको ट्रांसपेरेंट बड्स मिलते हैं, उसमें आपको ट्रांसपेरेंट बर्ड नहीं देखने मिलते हैं। बाकी बात आती है बैटरी बैकअप की, तो दोनों में सेम आपको 40 घंटे का बैटरी बैकअप मिलता है with case and with buds. वो डिपेंड करेगा आपके यूजर्स पर कि आप उसको किस तरीके से यूज कर रहे हैं। बाकी दोनों ही टाइप सी पोर्ट सपोर्टेड है एंड दोनों ही फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करते हैं। भाई देखो प्रोडक्ट काफी एक नेक्स्ट लेवल है, मुझे प्रोडक्ट दोनों ही काफी बढ़िया लगे। एक चीज पर मैं डिफाइन करूंगा कि भाई दोनों में से आपको कौन सा लेना चाहिए। भाई देखो दोनों में फीचर्स, दोनों की जो प्राइस है वो भी ज्यादा बड़ा चेंज नहीं है प्राइस में भी। ये आपको आठ सौ रुपए समथिंग मिलता है, वो आपको छह सौ रुपए समथिंग मिलता है, छह सौ से सात सौ रुपए रहता है, तो सौ से लेकर दो सौ रुपए का डिफरेंस है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा भाई आपको अगर ट्रांसपेरेंट डिजाइन चाहिए, आरजीबी लाइट्स वगैरह चाहिए, तभी आप इस वाले प्रोडक्ट को लो। बाकी अगर आपको प्राइस भाई ठीक ठाक चाहिए, मेरा बजट ज्यादा नहीं है, तो फिर आप ट्रिगर n1 को लो, उसमें प्राइस भी काफी अच्छी है एंड क्वालिटी भी काफी अच्छी है। इसमें जो एक्स्ट्रा पैसा आपसे लिया जा रहा है वो इसकी डिजाइन से ही लिया जा रहा है, बाकी सारी चीजें सेम ही आपको देखने को मिलेगी। बाकी मैं आपको बोलूंगा अगर बजट का इश्यू है, अगर आपको कम बजट में अच्छे फीचर चाहिए तो n1 ले लो। बाकी अगर आपको आरजीबी लाइट्स वगैरह चाहिए तो फिर आप ये वाला ले सकते हो। मे बी सारा कुछ क्लियर हो गया होगा। कोई सवाल हो, कुछ पूछना हो, आप मुझसे पूछ सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।